Hello friends, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, NEET 2020 की MBBS BDS का PROVISIONAL MERIT LIST छात्रों का रिलीज़ किया गया है, जिसमें फ्रेंड्स टोटल कैंडिडेट्स की बात की जाए तो 15,106 टोटल कैंडिडेट्स की ये PROVISIONAL MERIT LIST यहाँ पर रिलीज़ की गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी स्टूडेंट्स जो को जो है MBBS कॉलेज नहीं मिल पाया था, ना ही BDS कॉलेज मिल पाया था। तो यहाँ पर जो छात्रों को मौका दिया गया है और छात्रों के लिए गुड न्यूज़ है कि उनको एक बार फिर से यहाँ पर मौका दिया गया है, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स रह गए हैं जिनको अभी तक मौका नहीं मिल पाया है। ठीक है, तो देखना है किन किन कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम है। 15,106 कैंडिडेट की ये लिस्ट है और जो जो कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम होगा, मैं चाहूँगा कि सभी कैंडिडेट्स कमेंट में बताइएगा इस लिस्ट को देखकर कि आपका नाम है या नहीं और कितने मार्क्स पर आपका इस लिस्ट में नाम है। तो चलिएगा, टाइम ना वेस्ट करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दो, Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें, जिससे सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन मिल सके। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, UNACADEMY आपके लिए UNACADEMY COMBAT weekly scholarship test लेकर आया है, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट है फॉर NEET-UG एस्पिरेंट्स के लिए। Win scholarship up to 1.5 crore plus in the month of Feb. ये टेस्ट जो है 21 फरवरी को सुबह 11 बजे होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। हमारा REFERRAL CODE डालेंगे TCH10, तो आप बिल्कुल फ्री ज्वाइन कर पाएंगे, कोई रुपये आपको नहीं देना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो टेस्ट होगा स्कॉलरशिप टेस्ट, उस 25 मिनट का होगा, 28 क्वेश्चन इसमें दिए जाएंगे, 4 सेक्शन होंगे। ठीक है, और यहाँ पर UNACADEMY एक all India ranker summit for NEET-UG aspirants की लेकर आया है, जो कि फ्रेंड्स 20 और 21 फरवरी सुबह 10 बजे से स्टार्ट होगा। ठीक है, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप इसको ज्वाइन करिएगा। शेड्यूल आप देख सकते हैं 20 और 21 फरवरी का। ठीक है, तो यहाँ पर जो है फ्रेंड्स बिल्कुल फ्री है, कोई कॉस्ट आपको नहीं देनी होगी। इसी के साथ फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप नीट के लिए या किसी अदर कोर्स के लिए, क्रैश कोर्स के लिए अगर आप जो SUBSCRIPTION लेना चाहते हो तो कुछ ही दिनों का आपके पास समय है, लास्ट फ्यू डेज आपको 10% ऑफ मिलेगा। हमारे REFERRAL CODE डालेंगे TCH10, तो बाद में आपको 100% देना होगा। तो जल्दी से जल्दी अभी जो है SUBSCRIPTION ले लें 10% ऑफ के साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिस्ट ओपन कर लिया है। यहाँ देख सकते हैं आप, NEET-UG medical and dental admission counselling board 2020 and principal government dental college Jaipur, provisional combined merit list counselling residual round MBBS BDS admission 2020। ठीक है, तो इस लिस्ट को देख सकते हैं। इस लिस्ट को डाउनलोड करने के लिए मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करके आप इस लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप देखिएगा, इसमें कुछ कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं तो कुछ कैंडिडेट्स नॉट एलिजिबल हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे ये लिस्ट जो है आप देख सकते हैं, इसमें छात्रों का सीरियल नंबर दिया है, रजिस्ट्रेशन आईडी दिया है, नीट आईडी दिया है, नेम दिया है, फादर्स नेम, जेंडर, डोमिसाइल दिया है, कैटेगरी फील्ड, किस कैटेगरी फील्ड किया था, कैटेगरी कंसीडर्ड दिया है। ठीक है, considered additional category, NEET percent क्या थी, नीट में all India रैंक क्या है, कंबाइंड स्टेट मेरिट नंबर क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। और यहाँ देख सकते हैं कुछ कैंडिडेट नॉट एलिजिबल हैं तो कुछ कैंडिडेट एलिजिबल हैं, यहाँ पर ये कैंडिडेट्स नॉट एलिजिबल हैं। ठीक है, अगर मैं सबसे लास्ट पेज पर इसकी चलता हूँ तो सबसे लास्ट पेज पर आप देख सकते हैं, सबसे लास्ट पेज पर यहाँ पर आप देखिएगा 15,106 टोटल कैंडिडेट्स इस लिस्ट में नाम दिए गए हैं।
ठीक है, तो जिनके आगे रिमार्क्स में कुछ नहीं लिखा है तो वो सभी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं। जैसे यहाँ पर दिया है रिमार्क्स में कुछ नहीं लिखा है तो कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पर नॉट एलिजिबल हैं तो वो एलिजिबल नहीं है। ठीक है, इस लिस्ट को डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो मैं चाहूँगा कि सभी कैंडिडेट्स बताइएगा कि आपको कितने रैंक पर यहाँ पर कॉलेज अलॉट किया गया है। तीस पॉइंट तीन एक या परसेंटेज पे छात्रों को यहाँ पर अलॉटमेंट दिया गया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अगर मैं इसकी SEAT MATRIX की बात करूँ, ठीक है, कि कितनी सीट वैकेंट अभी बची हुई है, ठीक है, तो SEAT MATRIX आप देख सकेंगे। SEAT MATRIX देखने के लिए आप देखिएगा, मैंने यहाँ पर SEAT MATRIX ओपन कर लिया है और आज है 19 फरवरी और यह 18 फरवरी शाम का SEAT MATRIX है, आप यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, NEET UG medical dental admission counselling board 2020 and principal government dental college Jaipur tentative vacant seat matrix dental. ठीक है, तो यह देख सकते हैं R U H S dental, इसमें कोई सीट वैकेंट नहीं है। और दर्शन डेंटल कॉलेज जो कि उदयपुर में है उसमें उनतीस सीट वैकेंट है। दसवानी डेंटल कॉलेज जो कोटा में है इक्कीस सीट वैकेंट है। तो इस हिसाब से आप सीट को देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्लिक करके आप इसको जो है देख लीजिएगा। ठीक है, आपको SEAT MATRIX वहीं से मिल जाएगी और आप जो लिस्ट मैंने दिखाई थी वो लिस्ट भी मिल जाएगी, आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। टोटल चार सौ अड़तीस सीट वैकेंट है और चार सौ अड़तीस सीट पर पंद्रह हज़ार एक सौ छः कैंडिडेट दावेदार हैं। ठीक है, तो देखिएगा आपको जहाँ भी देखना है कि कहाँ आपको सीट लेनी है कहाँ नहीं लेनी है वो अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ठीक है, तो मैं चाहूँगा कि सभी कैंडिडेट्स बताएं कि किन किन का कैंडिडेट का लिस्ट में नाम दिया है, किन का नहीं दिया है। तो जो कोई जो कोई भी आपको क्वेरी चाहिए या कुछ जानना चाहते हो तो मुझसे पूछ सकते हैं। और Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, Telegram के लिंक पर क्लिक करके आप Telegram पर ज्वाइन होइएगा, वहाँ से आप मुझसे पर्सनली चैट कर सकते हैं। कुछ क्वेरी वगैरह रहती है तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं Telegram पर जा करके। ठीक है, आप Telegram पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको Telegram पर जाने के बाद नीचे आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, साथ ही यहाँ पर डिस्कस का बटन मिलेगा, डिस्कस के बटन पर क्लिक करेंगे तो वहाँ मुझे ग्रुप चैट होता है, ग्रुप चैट में कोई जानकारी पूछ सकते हैं, वहाँ मुझसे पूछ सकते हैं कि हम वहाँ लिख सकते हैं कि आपको हम पर्सनली चैट करना है, मैं आपको फिर पर्सनली चैट करने के लिए आपको जो है मैसेज कर दूंगा, आप मुझसे पर्सनली चैट कर पाएंगे जो कुछ भी पूछना चाहते हो। ठीक है।